जय हिंद। आज से हम राम सिंह यादव की सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं। आर्मी के सारे जो एग्ज़ाम हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं वो राम सिंह यादव किताब से पूछे जाते हैं। तो ये किताब जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और आज से मैं ये बुक सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। सबसे पहले मैंने जो लिया है इसमें हिस्ट्री लिए, हिस्ट्री के टॉप मैंने 50 क्वेश्चन लिया। आपका जो टारगेट रहेगा वो 25 आपको बिल्कुल सही करने होंगे। हिस्ट्री में सबसे पहले मैंने प्राचीन इतिहास लिया है। देखो सबसे पहले हम हिस्ट्री करेंगे, फिर ज्योग्राफी भूगोल करेंगे। इस टाइप से हम इसमें सब कुछ मैथ, रीजनिंग, साइंस सारे क्वेश्चन करेंगे। और ये सारे क्वेश्चन जो होंगे आपके राम सिंह यादव की किताब से होंगे भाई। और इसकी गारंटी मेरी कि आपका जो एक भी क्वेश्चन है वो बाहर नहीं जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके पास कि सिंधु सभ्यता थी, तो सिंधु सभ्यता जो थी वो क्या थी? शहरी सभ्यता थी भाई। सेकंड क्वेश्चन है आपके पास, सिंधु घाटी सभ्यता का मुख्य व्यवसाय क्या था? जो इनका मुख्य व्यवसाय था वो था आपका कृषि। ठीक है, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं भाई। थर्ड क्वेश्चन है आपके पास कि सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह टाउन कौन सा था? तो जो इनका बंदरगाह टाउन था वो था आपका लोथल। कौन सा था? लोथल। आगे है, आर्यों ने भारत में जिस इलाके में कब्जा किया था उसको क्या कहते हैं? तो उसको जो कहा जाता है वो कहा जाता है सप्त सिंधु। क्या कहा जाता है? सप्त सिंधु। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि मोहनजोदाड़ो स्थित है, तो जो मोहनजोदाड़ो है वो आपका कहाँ स्थित है? सिंध में स्थित है भाई। कहाँ स्थित है? सिंध में। आगे है, लोथल किस काल का ऐतिहासिक स्थल है? तो जो लोथल है आपका वो सिंधु घाटी काल का ऐतिहासिक स्थल है। किसका? सिंधु घाटी काल का भाई। सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा भाई। आगे चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है मनुष्य द्वारा अपनाई गई पहली धातु, थोड़ा सा इसे करेक्ट कर देना। मनुष्य द्वारा अपनाई गई जो पहली धातु थी वो कौन सी थी? वो थी आपकी तांबा। कौन सी थी? तांबा। आगे है, सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? तो जो सबसे प्राचीन पुराण है वो आपका है मत्स्य पुराण। कौन सा है? मत्स्य पुराण। आगे है कलीबंगा। अब देखो कलीबंगा आपके एग्जाम में आ भी रखा है और ये इंपॉर्टेंट भी है भाई, ये पेपर में पूछा भी गया था। तो जो कलीबंगा है वो कहाँ विद्यमान है? तो ये कलीबंगा जो है आपके राजस्थान में स्थित है। कहाँ स्थित है? राजस्थान में भाई, इंपॉर्टेंट कर लेना। अगला क्वेश्चन है आपके पास, कौन से स्थल आधुनिक गुजरात में स्थित है? जो आधुनिक गुजरात में है आपका कौन कौन सा है? लोथल है, रंगपुर है और भगत राव है। तो यहाँ से आपका ऑप्शन हो जाएगा सेकंड, थर्ड और फिफ्थ। कहीं दिख रहा है ऑप्शन सी में आपको दिख रहा है, C is the correct answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सिंधु सभ्यता के घर किसके बने होते थे? तो सिंधु सभ्यता के जो घर थे वो पक्की ईंटों के बने होते थे। किसके बने होते थे? पक्की ईंटों के।
महान स्नान घर सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थान पर पाया गया है? तो ये पाया गया है आपका मोहनजोदाड़ो में। किसमें? मोहनजोदाड़ो। ठीक है, आगे चलते हैं। आर्य भारत में कहाँ से आए थे? जो आर्य थे वो भारत में कहाँ से आए थे? तो ये आपके आए थे मध्य एशिया से। कहाँ से आए थे? मध्य एशिया से। ठीक है, और ये क्वेश्चन तो सबको पता होगा कि भारत का प्राचीन वेद कौन सा है। अब ये क्वेश्चन पेपर में नहीं पूछा जाता क्योंकि ये बहुत पुराना हो चुका है और सबको आता होगा। तो ऋग्वेद सबसे पुराना वेद होता है, हमारे पास चार वेद होते हैं, आप सभी को पता होगा। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, पर आपकी बुक में था तो मैंने कहा करा देता हूँ। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि आर्य किसके विरुद्ध थे? तो जो आर्य थे वो मूर्ति पूजा के विरुद्ध थे। किसके? मूर्ति पूजा के विरुद्ध थे भाई। आगे है, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों में नहीं था? जो तंबाकू की फसल थी उसका जो ज्ञान था वैदिक काल में लोगों को नहीं था भाई। किसकी फसल? तंबाकू की फसल का। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है किस वैदिक देवता की स्तुति ऋग्वेद में सबसे अधिक की गई? तो वो जो देवता थे वो थे आपके इंद्र। कौन थे? इंद्र। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन कह रहा है ऋग्वेद ऋग्वेद में गायत्री किसको किसे समर्पित है? तो ये जो समर्पित है वो है आपकी सावित्री को। किसको? सावित्री को। सी आपका राइट आंसर रहेगा भाई। बौद्ध धर्म का संस्थापक है, तो बौद्ध धर्म के जो संस्थापक है आप सभी को पता होगा गौतम बुद्ध। ठीक है, ये बौद्ध धर्म इसीलिए इंपॉर्टेंट है और गौतम बुद्ध इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि हर साल इससे क्वेश्चन आपका बनता ही बनता है। इस साल भी आपका आर्मी में पेपर में पूछा गया था लैंसडाउन एआरओ ने। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ दिया था? तो वो दिया था आपका सारनाथ में। कहाँ दिया था? सारनाथ में। आगे है, गौतम बुद्ध के जन्म से संबंधित स्थान कौन सा है? तो आप सभी को पता होगा गौतम बुद्ध का जन्म स्थान लुम्बिनी गांव। ठीक है, कौन सा गांव? लुम्बिनी। आगे है, निम्नलिखित में से भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित है। तो कि मतलब भगवान बुद्ध की जो मृत्यु हुई थी वो कहाँ हुई थी? तो वो हुई थी आपकी कुशीनगर में। कहाँ हुई थी? कुशीनगर। आधुनिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए हैं? किस भाषा में, इसको ठीक कर लेना, ये भाषा था, किस भाषा में रचे गए हैं? तो जो वो भाषा है वो है आपकी पाली भाषा। कौन सी भाषा है? पाली भाषा भाई। बौद्ध ग्रंथ से संबंधित है, तो बौद्ध जो है वो आपका किस ग्रंथ से संबंधित है? तो पाली ग्रंथ से। ठीक है, ओ सॉरी, बौद्ध ग्रंथ से संबंधित कौन सी भाषा है? तो बौद्ध ग्रंथ से संबंधित जो भाषा है वो आपकी कौन सी है? पाली भाषा है। कौन सी भाषा है? बौद्ध धर्म से संबंधित पाली भाषा है भाई।
निम्नलिखित में से किसका जन्म व मृत्यु वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था? तो वो थे आपके भगवान बुद्ध। कौन थे? भगवान बुद्ध भाई। भगवान बुद्ध को पूरा पढ़ लेना भाई, इससे क्वेश्चन बनने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। आगे है भगवान महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो भगवान महावीर का जो जन्म है वो हुआ था आपका वैशाली में। कहाँ हुआ था? वैशाली में। वैसे जितना मैं करा रहा हूँ उतना आपका लिए सफिशिएंट रहेगा, उससे बाहर मैं बोल रहा हूँ एक भी क्वेश्चन आपका नहीं जाएगा भाई। आगे कह रहा है कि जैन धर्म का प्रवर्तक कौन था? तो जैन धर्म के जो प्रवर्तक थे वो थे महावीर स्वामी। कौन थे? महावीर स्वामी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जैनियों के प्रथम तीर्थकार कौन थे? जो जैन थे उनके पहले जो तीर्थकार थे वो थे आपके ऋषभ देव। कौन थे? ऋषभ देव। आगे कह रहा है कौन सा राज्य अशोक के साम्राज्य में नहीं था? तो जो मेवाड़ था वो अशोक के साम्राज्य में नहीं था भाई, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो जो नंद वंश था, नंद वंश के जो संस्थापक थे वो थे आपके महापद्मानंद। कौन थे? महापद्मानंद। जो ये सारे क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं किसी भी आर्मी के पेपर में पूछे भी गए हैं। आगे कह रहा है कि भारतीय इतिहास में किस युग को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का जवाब आप सबको पता होना चाहिए भाई कि गुप्त काल को इतिहास में स्वर्ण काल के नाम से भी जाना जाता है। किस काल को? गुप्त युग को या गुप्त काल कह लो, ठीक। नालंदा विश्वविद्यालय का संबंध किससे है? तो जो नालंदा विश्वविद्यालय है उसका संबंध बौद्ध धर्म से। किस धर्म से? बौद्ध धर्म से। इंपॉर्टेंट भी है और काफ़ी बार आर्मी के एग्जाम में पूछा भी गया है। आगे है सिकंदर महान भारत कब आया था? तो जो सिकंदर है वो 326 बीसी में। कब आया था? 326 बीसी में भारत आया था भाई। आगे है निम्न में से सबसे पुराना राजवंश कौन सा है? तो जो सबसे पुराना राजवंश है वो है आपका मौर्य। कौन सा है? मौर्य जो है आपका सबसे पुराना राजवंश है भाई। निम्न में से किसने सबसे पहले भारत पर आक्रमण किया था? तो सबसे पहले जो है वो आक्रमण किया था आपके अरबियों ने, ठीक है। अरबी जो थे उन्होंने भारत पर सबसे पहले आक्रमण किया था। आगे है प्राचीन भारत में मगध राज्य की राजधानी प्रारंभ में क्या थी? तो मगध राज्य, मगध राज्य की जो राजधानी थी वो थी आपकी राजगीर, कर देना, ये राजगीर था भाई, राजगीर, ठीक है, सही कर लेना।
आगे है मौर्य वंश की स्थापना किसने की? तो मौर्य वंश की स्थापना जो की वो की चंद्रगुप्त ने। किसने की? चंद्रगुप्त ने। आगे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा गया है कि गुप्त वंश की स्थापना किसने की? तो गुप्त वंश की जो स्थापना की वो की आपकी श्री गुप्त ने। किसने की? श्री गुप्त ने भाई, ठीक है, किसने की? श्री गुप्त ने। आगे है भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन जो है समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। आगे है हर्षवर्धन के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो जो हर्षवर्धन थी इसके साम्राज्य की जो राजधानी थी वो कन्नौज थी। कहाँ थी? कन्नौज। ये आपका करेक्ट आंसर रहेगा। चीन का परिषद धार्मिक विद्वान हुएन सॉन्ग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो जो हुएन सॉन्ग था ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। किसके? हर्षवर्धन के शासनकाल में। बाणभट्ट किस राज्य के दरबारी विद्वान थे? तो जो बाणभट्ट थे वो आपके हर्षवर्धन के राज्य के दरबारी विद्वान थे। कोणार्क उड़ीसा में सूर्यदेव का जो मंदिर है, फेमस टेम्पल है, उसका निर्माण किसने कराया? तो उसका निर्माण जो है नरसिंह फर्स्ट ने कराया। किसने कराया? नरसिंह फर्स्ट ने। किस वंश के शासक ने श्रीलंका पर आक्रमण किया? तो जो श्रीलंका पर आक्रमण किया है चोल वंश में। किसने? चोल वंश में। और अंतिम क्वेश्चन है आपके पास कि भारत में शुद्ध सोने के सिक्के सबसे पहले किसने चलाए? तो शुद्ध सोने के जो सिक्के थे सबसे पहले क्रुषाण ने चलाए। ठीक है, किसने चलाए? क्रुषाण ने। ठीक है, क्रुषाण कर देना इसे, थोड़ी बहुत गलती हो जाती है भाई टाइपिंग मिस्टेक में। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद।